चलिए दोस्तों स्वागत है आप सली का एक बार फिर से हमारे इस वीडियो में और आज मैं बिहार की राजधानी पटना में ख़रा हूं और पटना के मरीन ड्राइव पर ख़रा हूं सबसे बड़ी बात तो यह है मैं बोल रहा हूं मरीन ड्राइव के बारे में सबसे बड़ी बात कि मुंबई के बाद अगर मरीन कई है तो वह अब बिहार है जहां मरीन ड्राइव हो चुका है अब आप बहुत लोगों को यह समझ में ना रहा हो कि हम गजैंदरन नहीं है तो आप लोग्सा ओछके rocky यहां से स्फ़र मरीन ड्राइब कर तो इन सब के लिए अपनीन ट्राइब काफी काफी में आप देखी पा रहे होंगे मरीन का इधर जाना है हमें तो यहां से शुरू होता है हमारा मरीन ड्राइब का सफर चलिए आज मज़ने लेते हैं मरीन ड्राइब का और समय देख लीजा आप घड़ी में रात के तकरीबन एक बहुझ रहे हैं मरीन ड्राइव का जो खुबसूरत नजा रहा है वो आपके सामने है देख सकते हैं आप यहां से दूर तक इकदम बिल्कुल मुंबई वाली फिलिंग यहां आ रही है आप देखिए यहां करने जा रहा है चलिए इससे भी आगे चलते हैं लेके आपको मरीन ड्राइव की अगर बात करें तो रोड बहुत अच्छा बन चुका है हालाकि अभी बहुत कुछ ऐसा है जो कंस्ट्रक्शन का जो काम है वो अभी चल रहा है आप देख सकते ही होंगे साइद स्क्रीन पर आपको में जर आ रहा होगा अच्छे से कि मैं अभी बीच बीच मैं खड़ा हूँ यहां सामने मेरे जो है वो जेपी शेतू है और इधर जो है वो अटल पत है बाकि इधर पूरा मनीन ड्राइव है मैं यहां रात के समय में आया हूँ यहां दिन में खास करके जो साम का समय होता है उस समय में यहां पर लोगों की अच्छी कासी भीर होती है अबी भी साथ आप मेरे पीछे देखता रहे होंगे सायद आपको नजारा दिख रहा होगा कि पीछे बहुत सारे लोग हैं हाला कि बहुत दूर दूर भी है तो उतना अच्छा से हो चकता है कि अच्छी कासी भीर होती है खास करके जो फ्रेंड सर्कल के लोग होते हैं जो क देखेगा यही हमारा बिहार है आज मैं यहाँ पहली बार मरीन ड्राइब पे आया हूँ हाला कि इस मरीन ड्राइब के उद्गाटन हुए काफी ज्यादा समय भी नहीं हुआ है अभी अभी देखिए आदमी हो कि नहीं हो देखिए इनकी फौर यहां खड़ी है राकि एक दोस दो बाइ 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 मरीन ड्राइब का जो हमारा यह रास्ता है यह पी एम सी एच और गांधी मदान को जोड़ता है लाइटिंग की थोड़ी कमी है इसलिए मैं अच्छे से दिखा नहीं पा रहा हूं बाकि आप आगे देख पा रहे होंगे आगे बहुत अच्छी लाइटिंग है और हमारे पीछे है वह भी थोड़ी अच्छी खासी लाइटिंग है बाकि इसका भी बोट जगह जगह पे लागा हुआ है बाकि पूलीस वाले जो यहां के है वह बड़ी मुस्ताइदी से यहां आपनी डूटी निभाते हैं अभी भी मैं जब यहां आ रहा था तो पीछे जो है कई सारे पूलीस वाले वहां मौजूद थे रेड लाइट जो आपको आगे आपको दिख रहा है एक रास्ता यहां से नीचे की तरफ जा रहा है और यह जो रास्ते हैं यह उपर की तरफ जा रहे हैं तो मैं यहां से जो है अभी उपर रास्ता छोड़के नीचे से जाता हूँ चली चलते हैं नीचे की और यहां आप साइन भूट नेख पा रहे होंगे जो यहां साइन बोर्ड जो लगा हुआ है वह गांधी मेंदान का साइन बोट लगेवा इदर जो褗 वह गांधी मैंन की तह जाता है तो चलिए हम चलते हैं इधर कि उर कि हमें चहीं में गांधी मैंदान की जाना है अब बहुत हुआ मधिक द्राइब का सफर हमारा यह देखिए यह रोट्स के बारे में जो है जादे नॉलेज नहीं है इस वज़से भी जो है थोड़ा समय है कि बंग्यूज हो जा रहा हूं रोट्स को देखते हूं कि दिए कि दोस्तों मैंने अपनी जड़नी यहीं से स्टार्ट की थी और मैं अपनी जड़नी को यहीं समाप्त कर रहा हूं तो अपर inglisim강 को है एक बजे यहां-से निकला था तो अभी मुझे इधर चलना है कांधी मतां जाना वहां से फिर अने वीडियो को यहीं समाप् करता हूँ तो बिड्र एचि लाइक करें गोंट करथे शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें अरे तब आगला वीडियो देखियेगा जी तरी ज इस Iss 2021 में तक के लिए जैयन जै बिहार जै पतना